Hi People, Welcome to my channel, Health Tracks & Tips, the best pregnancy-centric channel. दोस्तों, pregnancy के पूरे 9 महिने के सफर में, गर्ब में शिशू और मा का जो जुडाओ होता है, वो गर्ब नाल के थुछ होता हैं। और इसी की वज़े से बच्चा मा के गर्ब में जीवित रहता है। ये सुरक्षा के साथ साथ पोशन देने का काम भी करती है। गर्बवती महीरा जो कुछ भी खाती है आहार नाल के माध्यम से उसका पोशन बच्चे को मिलता है। और यही नहीं इसके साथ ही बच्ची को किसी भी तरीके के संकमन के खत्रे से ये गर्भ नाल बचाती है। या यू कह लीजिए कि ये गर्भ नाल गर्भ में शिशु के लिए लाइफ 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 लाइन होती है। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगी कि गर्ब में शिशु किस तरीके से गर्ब नाल को अपने गले में लिपट लेता है और इस तरीके की समश्या होने पर गर्वती महिलाओं को क्या-क्या करना चाहिए, क्या उपाय होता है इसका यही समय आज आपको इस अपकी स्टार्ट करते हैं Pregnancy के चौथे मेने से गर्ब में शिशु हल चल और मुव्मेंट करना स्टार्ट कर लेता है । गर्ब में शिशु बहुत सारी प्रतिक्रिय क्रियां देता है लेकिन friends जिस गर्ब गर्बनाल से शिशु गर्ब में मां से जुड़ा होता है ये गर्बनाल जो है कभी-कभी movement करते करते शिशु के गले से लिपट जाती है ऐसा generally तभी होता है जब बच्चा ज्यादा हर्चल करता है इसके अलावा जिन महिलाओं की गर्बनाल थोड़ा ज्यादा लंबी होती है उनके गर्ब में शिशु के इस गर्बनाल को लिपटने की संभावना ज्यादा बनी रहती है क्योंकि गर्बनाल अगर लंबी होगी तो इससे गर्ब में शिशु के गले में इसके लिपटने की संभावना ज्यादा होगी गर्बनाल का गले में लिपट जाना शिशु के लि अपने गले में लिपट लिया है तो ये बहुत जादा खतरनाक इस्थती शिशू के लिए और मां के लिए हो जाती है तो ऐसी कंडिशन में नॉर्मल डिलीवरी होना पॉसिबल नहीं होता है और अगर प्रेगनेंसी के साथ महिने कम्प्रीट हो चुके हैं और इस तरीकी की प निकाला जाता है इसके साथ ही फ्रेगनेंसी के पांचवी छटे महिने में अगर गर्ब नाल को अपने गले में लिपट लिया है तो फ्रेगनेंसी के अंतिम चेरण में जैसे की शिशू का आकार बढ़ जाता है और गर्ब में शिशू को हिनने डिलने के लिए अधिक जगर नहीं मिलती है तो इस दोरान शिशू की इस गर्ब नाल के गले से लिपटने की संभावनाई कम हो जाती है तो इस दोरान इस चीश के बहुत ही कम चांसेश हो जाते हैं कि गर्ब से शिशू की जो गर्ब नाल है वो अपने आप ही निकल जाए तो फ्रेंट्स जैसे कि अल्टरसाउंड रिपोर्ट के दौरा इस चीज की जाज की जाती है कि गर्ड में शिशुने गर्ड नल को अपने गले में लिपट लिया है जिससे कि अपके पेट में पानी की कमी न हो और बच्चा जो है अच्छे से हर्चल और मुव्मेंट कर सके इसके साथे फ्रेंट्स अगर आप इस दोरान घी का सेवन करते हैं तो ये भी बहुत जादा फाइदे मंद होता है आप चाई या फिर दूद में घी डाल कर इस दोरान इसका सेवन करिए जिससे कि गर्ब में पानी अधिक होगा और चितनाई बनी रही कि जिससे बच्चे की मुव्मेंट करने पर ये गर्बनाल जो है वो बच्चे की गले से निकल सके तो फ्रेंट्स घी और पानी जो है इस दोरान अगर आप यूज करते हैं तो इससे गले में लिप टीवी गर्बनाल निकलने की संभावनायत बहुत ज़्यादा अधिक हो जाती है तो फ्रेंट्स ये थी जानकरी आई होप कि आप कोई वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंट्स इसके अलागर डाउनलोड कर लीजे सिमसिम एप जहाँ पर मेरा अपना स्टोर है और मैं यहाँ पर विमेन परसनल हाईजीन और बेबी केर से रिलेटेट प्रोड़क्स रखती हूँ और कर सकते हैं शॉपिंग एक नए अंदाज में फिर्स टाइम लॉग इन करने पर और परचीजिंग करने पर आपको मिलता है 100 रुपिस का ओफ तो जल्दी से लॉग इन करिए सिमसिम एप और करिए शॉपिंग एक नए अंदाज में तो फ्रेंट्स आई होब कि आपको आज काई वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो को लाइक करी शेयर करें और मेरे चैनल हेल्थ ट्रिक्स और टिप्स को जरूर सब्सक्राइब करिए थेंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल दन स्टे हैपी श्टे हल्दी